हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रितेश कुमार सर, स्वागत करता हूं आपके और मेरे Youtube Channel में। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लोग बोल रहे थे कि RNFI का जो है नया वाला एप्लीकेशन, जी हाँ दोस्तों कुछ इस टाइप का देख सकते हैं, ये कुछ इस टाइप का इसका डैशबोर्ड जो है, ये वाला एप्लीकेशन का लिंक कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो इसका जो है एप्लीकेशन का लिंक मैंने अपने Teligram Channel पर डाल रखा है, देख सकते हैं। यहाँ पर ही आप RNFI का जो है नया वाला वर्जन वाला जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से। जी हाँ दोस्तों, अब इसकी फीचर्स मैं बता देता हूँ कि क्या-क्या है। तो यहाँ पर मैंने एक रिटेलर आईडी को ओपन कर रखा है, जहाँ पर आप देख सकते हैं मेन वॉलेट दिख रहा है एंड यहाँ पर ही आपको ऊपर पे आपकी आईडी दिख जा रही है, जहाँ पर आप रिटेलर टाइप देख सकते हैं, रिटेलर है, कॉन्टैक्ट नंबर है, ईमेल आईडी है एंड फार्म का नाम, सारा चीज़ है। यहाँ पर बैंक डिटेल्स वगैरह सारा चीज़ आपको दिख जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे आप मैं बताऊं दोस्तों, तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ से सेटिंग से भी आप वो निकाल सकते हैं। यहाँ नोटिफिकेशन मिल जाता है, जो भी नया नोटिफिकेशन आता है सारे यहाँ पर ही आपको देखने को मिल जाती है नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पर दोस्तों नीचे पे होम का एक ऑप्शन है, यहाँ पर ही आपको देख सकते हैं your permission in fund request का है। उसके बाद यहाँ पर पिन सर्विस है, ट्रांजैक्शन का है, यहाँ पर जितने भी आप ट्रांजैक्शन देखना चाहते हैं वो है। एंड यहाँ पर चार्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, आप बात करना चाहते हैं अपने डिस्ट्रीब्यूटर से या फिर कंपनी से तो आप उनसे भी बात कर सकते हैं दोस्तों। अब यहाँ पर मैं पिन सर्विस पे जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ऑल सर्विस आ जाता है। ऑल सर्विस में देख सकते हैं आपको एम ए टी एम मिल जाएगा, M A T M C W आ जाएगा, स्कैन क्यू आर ओ आ जाएगा, पेन एन एच डी एल आ जाएगा, प्रीपेड मोबाइल रिचार्ज आ जाएगा, डी टी एच रिचार्ज आ जाएगा, credit card, MobiKwik, new form, wallet transfer, shop buy करके आ जाएगा, यूटिलिटी आ जाएगा, L I C, FASTag, broadband, cable, data card postpaid, data card prepaid, electricity, E M I, gas, insurance, landline, L P G and यहाँ पर म्यूनसिपल, पोस्टपेड, वाटर रिचार्ज, काफ़ी सारी ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब ए पी एस पे हम जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ए पी एस का कुछ डैशबोर्ड ऐसा आएगा, जहाँ पर ए पी एस सर्विस लिखा रहेगा, cash withdraw, balance inquiry, Aadhaar पे और मिनी स्टेटमेंट सारे एक जगह पे है। अब जैसे आप बैलेंस इंक्वायरी पे क्लिक करेंगे तो सेम आ जाएगा, बैलेंस इंक्वायरी पे आधार नंबर, मोबाइल नंबर और बैंक का नाम, जो कि पहले से बहुत ही बेटर है। एंड टिक लगा के आप यहाँ पर स्कैन कर सकते हैं, सारा बैंक का यहाँ पर आ जाता है। अब यहाँ पर आप बात करेंगे, यहाँ पर अगर आप कैश किसी का विड्रॉ करते हैं तो कैश विड्रॉ पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पर आधार नंबर देखते हैं, स्कैनर भी है, मोबाइल नंबर एंड बैंक का जो ऑप्शन है इनका काफ़ी अच्छा मेरे को लगा एंड नीचे अमाउंट वाला ऑप्शन भी मेरे को काफ़ी बहुत ही बेस्ट लगा इनका, तो बहुत ही अच्छा ये देख सकते हैं। मिनी स्टेटमेंट भी आप किसी का देख सकते हैं यहाँ पर एंड कृपया ग्राहक का अंगूठा बायोमेट्रिक स्कैनर पे रखें, देख सकते हैं ये तरीका बहुत ही अच्छा इनका एंड बहुत ही यूनिक देखने में लग रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे कुछ इस टाइप से इसका देख सकते हैं एप्लीकेशन है एंड मोर पे जाते हैं दोस्तों तो यहाँ पर मेन वॉलेट और ए पी एस वॉलेट दोनों आपको दिख जाता है, दिख जाता है। मेन वॉलेट अभी मेरा जीरो है, ए पी एस वॉलेट में मैं देख सकते हो नौ सौ दस रुपये का मेरा पर यहाँ पर कैश विड्रॉ हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पर दो वॉलेट आपको दिख जाता है एंड यहाँ पर देखते हैं ए पी एस वॉलेट में मोर वॉलेट का ऑप्शन आ जाता है एंड आप इसको पर्सनली एक वॉलेट भी चूज कर सकते हैं प्राइमरी।
अब यहाँ पर दोस्तों इस सारी चीज़ें, अब यहाँ पर ट्रांजैक्शन कैसे देंगे, तो आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन जिसका भी देखना चाहते हैं आप ट्रांजैक्शन वाले पे ऑल ट्रांजैक्शन आ जाएगा। जैसे मेरे को एपीएस ट्रांजैक्शन देखना है तो एपीएस पे एंड डेट चूज कर लेना कब का देखना। तो मैं यहाँ पर बाईस तारीख से देख लेता हूँ, आज का छब्बीस तारीख, तो स्कैन जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखते हैं उसका ट्रांजैक्शन डिटेल्स आ जाता है। यहाँ पर transaction ID, date, time, serial number, amount, commission, जो कमीशन आपको मिला, Aadhaar number, UTR number, status and कौन बैंक का है वो भी आपको दिख रहा है दोस्तों। इसी प्रकार से नीचे भी है दोस्तों। एंड यहाँ पर बहुत ही बेस्ट इसकी जो है एप्लीकेशन देखने को आपको मिल रहा है दोस्तों। तो अगर आपको भी इसकी आईडी लेना है तो आप हमारे को, जो है डिस्क्रिप्शन पर हमारा कॉन्टैक्ट मिल जाएगा, हमारी टीम का, आप उनसे जाके बात कर सकते हैं। और अभी तक हम चैनल यानी हमारे Teligram Channel पर ज्वाइन नहीं हुए तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर ले और और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरह के नए नए अपडेट मैं आप तक लाता रहूँ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।